Hello friends, welcome to Karuna's kitchen. और आज के वीडियो में हम ये रेसिपी जो बनाने वाले हैं बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, सबको बहुत पसंद आती है और ये दिखने में भी बहुत डिलीशियस है। तो रेस्टोरेंट में हम जिस तरह से इसे खाते हैं, ये घर पे भी हम बिल्कुल उसी तरह से, उसी टेस्ट से और वही स्मोकी फ्लेवर देके हम इसे घर पे बना सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके से चलिए शुरुआत करते हैं chicken tandoori को घर पे किस तरह से बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने वन के जी चिकन लिया है और इसे मैंने अच्छे से गर्म पानी से धो लिया है। गर्म पानी से धोना इससे बहुत ज़रूरी। यहाँ पे हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ में हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक, इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे हल्दी, वन फोर टीस्पून हमने यहाँ पे हल्दी डाली है। रेड चिली पाउडर यहाँ पे डालना है, जो रेगुलर मेरे घर पे यूज़ होता है वो मैंने लिया है। यहाँ पे एक टेबल स्पून यहाँ पे डाला है, अगर आप चाहे तो इसकी मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर लिया है, हाफ टी एस पी जीरा पाउडर डाल दिया है, हाफ टी एस पी यहाँ पे मैंने आ, काली मिर्च का पाउडर लिया है। साथ ही में यहाँ पे मैंने कोरी एक टी एस पी कोरिएंडर पाउडर लिया है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, आधा छोटी चम्मच चाट मसाला। चाट मसाला यहाँ पे हमें स्किप नहीं करना है, ये बहुत बढ़िया टेस्ट है। और इसके साथ में यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फूड कलर लिया है, थोड़ा सा पिंच ऑफ, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये जो रेसिपी है बहुत बढ़िया रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये बहुत बढ़िया रेसिपी है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक टेबलस्पून तेल और हम इसमें डाल देंगे दही। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच दही लिया है। यहाँ पे जो दही है आपको गाढ़ा वाला दही लेना है, हंकड़ आपको लेना है। साथ में हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। यहाँ पे मैंने ये आधा नींबू का जो रस है वो निकाल के रखा था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। और अब हम इसे फिर से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैरिनेशन हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। तो अब हम इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे चार या पाँच घंटे के लिए हमें इसे रेस्ट करने के लिए इस तरह से ढककर रख देना है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से इसे ढक के रख दिया था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मेरे ओवन की एक बेकिंग प्लेट है वो मैंने ली है और उसी के साथ मैंने यहाँ पे एक स्टैंड लिया है। इसके ऊपर मैं जो पीसेस है वो सारे पीसेस इसके ऊपर इस तरह से रख दूँगी।
साइड में मैंने ओवन को प्री हीट होने के लिए रख दिया है। 175 डिग्री पे मैंने यहाँ पे 10 मिनट के लिए ओवन को प्री हीट होने के लिए रख दिया था। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो प्लेट है ये हम ओवन के अंदर प्लेस कर देंगे। तो यहाँ पे हमें इस तरह से इसे प्लेस कर प्लेस करना है और उसके बाद में हम देखेंगे कि अवन को किस तरह से स्टार्ट करना है। तो यहाँ पे वन बाय वन स्टेप के साथ मैं आपको पूरा जो प्रोसेस है वो शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने माइक्रोवेव अवन का अवन मोड जो है वो ऑन कर लिया है और 175 डिग्री पे इसे सेट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें 15 मिनट का टाइमर जो है वो सेट करना है। 15 मिनट के लिए हम चिकन को एक साइड पे बेक होने के लिए रख देंगे। आफ्टर 15 मिनट्स मैंने यहाँ पे चिकन के पीसेस को पूरा निकाल लिया है और यहाँ पे हम इसे हल्का सा ऑयल या बटर को बटर से ग्रीस करेंगे कि ये करना बहुत ज़रूरी है। इसकी वजह से ये जो पीसेस है वो शाइनी भी दिखते हैं और जूसी भी बनते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने इसे क्या किया है, इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया है और अब हम सारे पीसेस को इस तरह से पलटा देंगे। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमें अभी और दूसरी साइड से इसे बेक करना है। दूसरी साइड को भी हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और इसे फिर से 15 मिनट के लिए बेक करने के लिए अवन में रख देंगे। अब जब तक बेक होता है तब तक हम क्या करेंगे, इसके साथ में लगने वाला लच्छा अनियन जो है वो बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए है और इसे हमने इस तरह से काट लिया है। अब हमें इसके क्या करने हैं, छिलके हमें इसके निकाल लेने हैं। यहाँ पे मेरे पास ये स्लाइसर है, आप देख सकते हैं ये छोटा सा है, ये मेरा नट्स का नट्स का स्लाइसर है, पर मैं उसी के साथ में ये मेरा लच्छा अनियन जो है ये बना रही हूँ। इस तरह से आपको क्या करना है, अनियन के स्लाइसेस करने हैं और दोनों भी स्लाइसेस करने के बाद हमें सारे रिंग्स जो है वो अलग-अलग कर देने हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में पूरे जो रिंग्स है मैंने वो सेपरेट कर दिए हैं। यहाँ पे स्लाइस अनियन के रिंग को मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इस जिसमें मैं डाल दूँगी half T S P red chilli powder, half T S P, half से थोड़ा सा कम यहाँ पे मैंने नमक लिया है और यहाँ पे पूरा आधा नींबू यहाँ पे मैं इसमें डाल दूँगी। आप चाहे तो इसमें चाट मसाला डाल सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। ये अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि अनियन जो है वो हमारा सॉफ्ट हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा लच्छा अनियन जो है वो रेडी हो चुका है। यहाँ पे मैंने गैस के ऊपर ये इस तरह से एक स्टील का स्टैंड है वो रख दिया है और उसके ऊपर हमारे जो बेक पीसेस है वो हम इसके ऊपर डायरेक्टली रख देंगे। तो यहाँ पे हमें इसे हाई फ्लेम पे जस्ट टू मिनट्स के लिए साइड चेंज करते हुए इसे भून लेना है ताकि हमारे जो पीसेस है वहाँ पे हमें वो भट्टी जैसा जो एक फील है वो हमें आ सके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से क्या कर रही हूँ, साइड इसकी चेंज कर रही हूँ और इसे हम अच्छी तरह से सिर्फ दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब ये जो गैस के ऊपर भुने हुए पीस है उसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
अब हम एक कटोरी लेंगे और पीसेस के बीचों बीच में हम उसे रख देंगे। यहाँ पे मैंने एक कोयला लिया है जिसे मैंने गैस के ऊपर रख के थोड़ा सा जला लिया था और उसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा घी और इमिडिएटली हम क्या कर देंगे, ढक्कन लगा देंगे। इससे क्या होगा, हमें जो भट्टी वाला जो स्मोकी फ्लेवर है वो हमें घर पे मिलेगा। ये जो है ये मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी की वजह से आपकी जो chicken tandoori है वो बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनेगी। और आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये परफेक्ट रेसिपी है, बहुत अमेजिंग रेसिपी है और नो फेल रेसिपी है। तो अभी थोड़ी देर के बाद में हम इसे देखेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो स्मोकी फ्लेवर के साथ में chicken tandoori जो है वो बन चुका है। और ये हमारा माउथ वाटरिंग टेम्पटिंग बहुत ही लजीज, बहुत ही बढ़िया चिकन जो है वो बन चुका है। और आप देख सकते हैं इसका कलर और इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल आया हुआ है। तो आप ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दिखने में ये थोड़ी सी ट्रिकी और बुरी थोड़ी सी हार्ड लगती है, पर ये इतनी हार्ड है नहीं। इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनती है और आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको दूसरे तरीके से chicken tandoori सीखनी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखना ना भूलिएगा। तब तक के लिए एंजॉय कीजिए ये restaurant style chicken tandoori. Thank you.